नमस्कार दोस्तों मैं हुराज गोटो मैं लोन मी इंडिया में आपका स्वागत है तो आज मैं बताने वाला हूं आप लोगों को शॉप्ट्वेयर कैसे डाउनलोड किया जाता है मैं आप लोगों के शामने VLC मीडिया प्लेयर डाउनलोड करूँगा ते तरीके से आप और भी शॉप्ट्वेयर डाउनलोड कर पाएंगे तो software डाउनलोड करने से पहले सबसे पहले हम अपने system के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेंगे कि हमारा system कितने बिटका है और हमारे system के अंदर कौन सी बिंडोर दली हुई है चलिए दोस्तों सुरू करते हैं system की जानकारी प्राप्त करने के लिए ने सबसे पहले हम डेस्टोप पे जाएंगी, डेस्टोप पे हम देखेंगे कि हमारे लेफट साइड पे इस पीशिक आइकन है, इस आइकन पे हम राइट क्लिक करेंगी, और प्रॉप्राइटेज बेक्ट क्लिक कर देंगे लाई लुव दोस्तों स्क्रिन पे देखें कि हाँ शामने 64 अपरेटर सिस्टम नजरा रहा हूं रायट साइड में बिंडो 10 तो में सिस्टम 64 बिट का है और बिंडू 10 डली हुई है तो मेरा सिस्टम हम 64 bit और window 10 लो कर रहा है दोस्तों सबसे पहले हम Google Chrome को ओपन कर लेंगे दोस्तों यहां पर हम टाइप करेंगे VLC media player और जो हमने सिस्टम देखा था 64 bit का हमारा सिस्टम है और window 10 है तो वो भी हम यहां पर लिखेंगे दोस्तों यह नीचे लिखा हुआ नजार आ रहा है तो मैं इस पर क्लिक कर दूँगा क्योंकि मेरे 64 bit का विंडो 10 डली हुए यह मेरे में तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ दोष्तों इसके बात हमारे सामने बहुत सारी वेफसाइड के ख लो पका याई जाएन है हमिं इस पर वेसौप लेता हूँ में क्लिक करेंगे हमाय शाम lets नहां पे मेडिया प्लेयर हमें दिख्याए है और राइश zarड में हमआरे डाउनडर का ओप्शन आ रहा है डाउन लोड करने के लिए हमिस्ते करेंगे कि में दोस्तों आप देख सकते हैं कि लिए सब्रक्राइब visitor करकते हैं नीकOL 중 Creat dhp हमारी complete हो गई है अब हम इसको open कर लेते हैं इस point पर click करेंगे इसके बाद show in folder पर click कर देंगे अब हमारे शामने एक नया page open हो जाएगा जहां पर हमारी download link complete हो गई है दोस्तों आप देख सकते कि VLC media player software हमने पूरी तरीके से download कर लिया है तो दोस्तों आज की वीडियो कैसी लगी आप लोगों हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और हाँ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले मैं फिर मिलूंगा एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए शुक्रिया